ओ भाई इसके अंदर तो एक छोटा सा डिस्प्ले भी है। ओहो इसका टेम्परेचर कितना तेज़ी से बढ़ रहा है। यार यहाँ तो सब धुआँ ही धुआँ हो गया है। Hello guys तो फाइनली मुझे एक न्यू पार्सल मिल चुका है। इस बार मैंने काफ़ी सारा नया नया प्रोजेक्ट मेकिंग का सामान मंगाया था तो फटाफट से मैं इसका अनबॉक्स करके आपको दिखाता हूँ। इस बार मैंने इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट नहीं खरीदा है। इसके अंदर काफ़ी सारा टूल है जो कि प्रोजेक्ट मेकिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है तो सभी मैंने मंगा लिया। इसकी मुझे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी। तो गाइस आप देख सकते हो ये सभी टूल है और कई सारे गैजेट हैं जो कि प्रोजेक्ट बनाने में काफ़ी ज़्यादा यूज़ होगा। तो गाइस इन सभी सामान को मैंने ara market से खरीदा है, ara market की वेबसाइट से। तो वहाँ पर आपको सोल्डिंग से रिलेटेड और रिपेयरिंग से रिलेटेड सारा सामान मिल जाएगा तो वहाँ से आप खरीद सकते हो सभी सामान। वैसे इन सभी का मैं टेस्टिंग करके दिखाऊँगा और मैं आपको डिस्काउंट कोड भी देने वाला हूँ। तो ara market से आप शॉपिंग करते हो तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो वीडियो के बीच में मैं डिस्काउंट कोड बता दूँगा, तो इसलिए गाइस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी जरूर कर देना। तो गाइस यह है हॉकी का five in one helping hand जो कि सोल्डिंग करते समय बहुत ज़्यादा काम आता है। अभी इसके पार्ट्स अलग अलग हैं तो फटाफट से मैं इसे असेंबल कर लेता हूँ। तो गाइस इस टाइप से दिखाई देता है पूरा असेंबल करने के बाद और इसकी क्वालिटी एक नंबर का है, पूरा स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है। तो गाइस सोल्डिंग करते समय ना इसका बहुत ज़्यादा जरूरत होता है। कई बार हमें कई सारी चीज़ों को पकड़ना पड़ता है सोल्डिंग करने के लिए, तो वहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा काम आता है। गाइस इस हेल्पिंग हैंड में मैग्निफिकेशन ग्लास भी दिया है, तो कई बार छोटी छोटी जगह पर भी सोल्डिंग करना पड़ता है, तो इससे देख करके हम आसानी से सोल्डिंग कर सकते हैं। ये तो पूरा पूरा soldering iron station ही है। soldering iron को रखने के लिए स्टैंड भी मिलता है इसके साथ, तो इसे आपको जरूर से खरीदना चाहिए गाइस, ये काफी ज़्यादा यूजफुल गैजेट है। अब अगला सामान देखते हैं गाइस, ये है हॉकी कंपनी का फाइव पीस का ट्वीजर, देख सकते हो चिमटियाँ है छोटी बड़ी साइज का, तो सोल्डिंग करते समय इसका भी जरूरत पड़ता है, तो इसलिए मैंने खरीद लिया उसे भी। अब गाइस मैं आप लोगों को दिखाता हूँ दो बहुत ही गजब के soldering iron. तो यहाँ पर देख सकते हो दो पीस है। तो सबसे पहले मैं ब्लू वाला खोल के दिखाता हूँ, ये मोतीमा कंपनी का soldering iron है। गाइस ये soldering iron तो बहुत ही लाइट वेट है और पकड़ने में काफी ज्यादा हैंडी है, तो इससे सोल्डिंग करने में मजा ही आ जाएगा। और इस soldering iron में टेम्परेचर कंट्रोल करने का भी फीचर मिलता है। यहाँ पर ये डायल दिया है, इसे घुमा करके हम टेम्परेचर को अपने अनुसार सेट कर सकते हैं। मिनिमम हीट जो है 200 सेल्सियस है और मैक्सिमम हीट जो है 400 सेल्सियस तक ये soldering iron हीट हो जाता है। इस वाले soldering iron के साथ बिट भी मिलता है फाइव पीस का, तो इसे आप अलग अलग जगह में यूज कर सकते हो। अभी मैं ये कटिंग वाला बिट लगाकर दिखाता हूँ, तो इसे लगाना काफी आसान है। सिंपली इसके हेड को खोल लेना इस टाइप से। अब मैं दूसरे बिट को एलिमेंट के ऊपर लगा करके स्क्रू को टाइट कर देता हूँ, तो इस टाइप से दूसरा बिट जो है इसमें लग चुका है, काफी ज़्यादा आसान था। इस वाले soldering iron के लिए एक और मैंने बढ़िया चीज मंगाया, मैं आपको दिखाता हूँ। तो गाइस ये है soldering iron stand, जिसमें हम soldering iron को इस टाइप से रख सकते हैं और इसके बिट को क्लीन करने के लिए इसमें पैड भी दिया गया है, इस टाइप से घिस करके क्लीन कर सकते हैं। इससे पहले मैं इतने दिनों से ये वाला जुगाड़ यूज करता था, लकड़ी और पाइप से मैंने स्टैंड बनाया था, तो ये काफी मस्त वर्क करता है। लेकिन मैंने सोचा कि सभी चीज नया मंगा लिया है तो स्टैंड भी नया मंगा लिया जाए। अब गाइस इस soldering iron को चला कर देखते हैं, तो मैंने पावर दे दिया, इसमें एक छोटा सा लाइट जल रहा है रेड कलर का, देख सकते हो। अभी मैं इस soldering iron को 300 सेल्सियस पर सेट कर लेता हूँ, इतना काफ़ी रहेगा प्लास्टिक कट करने के लिए। तो चलो अब काट कर कर देखते हैं, काफ़ी जल्दी हीट हो जाता है soldering iron. तो बढ़िया से आप हीट हो चुका है। तो देख सकते हो गाइस काफ़ी अच्छे से soldering iron प्लास्टिक को कट कर दे रहा है। ये soldering iron सिक्सटी वाट का है, छोटा पैकेट बड़ा धमाका है। इसे आप यूज़ करते हो तो आपको कोई भी पावर की कमी महसूस नहीं होगी। आप किसी भी जगह इससे सोल्डिंग कर सकते हो और प्लास्टिक वगैरह भी कट कर सकते हो। गाइस ये soldering iron मुझे एक नंबर का लगा क्योंकि इसमें फीचर भी काफ़ी सारा मिल जाता है और इसकी क्वालिटी भी एक नंबर का है। तो चलो अब नेक्स्ट सामान देखते हैं। अभी डब्बे के अंदर कई सारा टूल और गैजेट है, तो उन सभी को देख कर जाना गाइस। और मैं आपको डिस्काउंट कूपन कोड भी देने वाला हूँ, तो शॉपिंग करोगे तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा, तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखो। ये मैंने एक multimeter भी खरीदा है, ये सनशाइन कंपनी का है, काफ़ी ज़्यादा हेवी क्वालिटी का multimeter है। तो गाइस इसे नॉर्मल वाले multimeter से कंपेयर करते हैं तो इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे फीचर मिल जाता है और इसमें एक स्टैंड भी मिलता है, तो टेबल में रख कर कर भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये ऑरेंज वाला multimeter तो एकदम चीप क्वालिटी का होता है और इसके वायर से मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। जब भी मैं इसका यूज़ करता था ना तो ये पट से इसका वायर टूट जाता था अंदर से और मुझे बार बार इसमें सोल्डिंग करना पड़ता था। इसलिए मैंने इस नए वाले multimeter को खरीदा है। इसका क्वालिटी एक नंबर का है और वायर की भी क्वालिटी एक नंबर का है। इस multimeter में एक मस्त सा फीचर है जिसका नाम है एनसीबी। इस मोड में सेट करने के बाद आप किसी भी एसी करंट के पास ले जाते हो ना तो ये multimeter जो है बीप बीप आवाज़ करता है। ये बहुत ज़्यादा यूजफुल फीचर है और बाकी के जो मोड दिए हैं वो तो सेम ही होता है हर multimeter में। तो चलो अब नेक्स्ट सामान देखते हैं। तो गाइस ये है siron का smart soldering iron. ये बहुत ज़्यादा smart soldering iron, इससे भी स्मार्ट है। तो चलो मैं आपको इसका अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। ये siron कंपनी का है और 60 वाट का भी soldering iron है। ये वाला soldering iron अभी अभी लॉन्च हुआ है और इसकी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम है, आप देख सकते हो। और भाई इसमें तक छोटा सा डिस्प्ले भी दिया है और काफ़ी सारा बटन भी है, तो इसे चलाने में तो मजा ही आ जाएगा। चलो मैं इसको आपका थोड़ा फीचर वगैरह बता देता हूँ। इस वाले soldering iron में भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के बिट लग जाता है। जो ए वाला soldering iron के साथ फ्री मिला था ना बिट, वो भी इसके साथ लग जाएगा। जो पहले मैंने soldering iron का बिट चेंज कर दिखाया था उसी टाइप से इसमें का भी बिट चेंज हो जाता है और इसे खोलना लगाना बहुत ही आसान है। तो गाइस इतने दिनों से मैं ये वाला soldering iron यूज़ करता था, ये 25 वाट का soldering iron है। इसमें भाई बहुत ही दिक्कत है, ठंड के दिनों में इसका वायर ना बुरी तरह से कट जाता है, तो सोल्डिंग करते समय बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं रहता है soldering iron. और इसमें कोई भी टेम्परेचर कंट्रोल करने का सिस्टम नहीं है, तो कई बार एलिमेंट जो है ओवर हीट होकर खराब हो जाता है और इसमें कोई भी अलग से बीट वगैरह नहीं लगता है। तो इसलिए गाइस मैं इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, इसलिए मैंने नया वाला soldering iron को खरीदा है। अब इसे चला कर देखते हैं, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इसे चलाने के लिए। तो मैंने एक्सटेंशन बोर्ड के साथ प्लग जोड़ दिया है और अभी गाइस ये soldering iron चालू नहीं हुआ है। इसमें एक बटन दिया है ऑन ऑफ करने के लिए, तो इसे तीन सेकंड के लिए दबा कर रखूंगा तब ये soldering iron जो है ऑन होगा। तो मैंने दबा दिया है और देख सकते हो गाइस ये ऑन हो चुका है और इसमें डिस्प्ले में नंबर भी शो हो रहा है, टेम्परेचर यहाँ पर बढ़ भी रहा है, आप देख सकते हो स्क्रीन पर। इसका डिस्प्ले मुझे बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहा है। अब चेक करता हूँ ये soldering iron मैक्सिमम कितना सेल्सियस तक हीट होता है, तो प्लस बटन को दबा कर रखता हूँ और इसका टेम्परेचर काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है, देख सकते हो। मैक्सिमम हीट गाइस इसका है 500 सेल्सियस, इतना काफ़ी है सोल्डिंग करने के लिए, 500 सेल्सियस बहुत ज़्यादा होता है। अब देखते हैं मिनिमम हीट कितना है इसका।
तो ये देख सकते हो टेम्परेचर कम हो रहा है माइनस वाले बटन से तो मिनिमम हीट है इसका 200 सेल्सियस। और गाइस ये ऑन ऑफ़ बटन को फिर से दबाते हैं तो soldering iron बंद हो जाता है। दोस्तों इस soldering iron की टेस्टिंग के लिए मैंने कुछ सामान लिया है, देख सकते ये सर्किट बोर्ड और कुछ अठारह सौ पचास लिथियम आयन बैटरी है। तो अभी मैं इस लिथियम आयन बैटरी पर सोल्डिंग करके दिखाता हूँ। अभी मैंने इसका टेम्परेचर चार सौ डिग्री पर सेट कर रखा और ये soldering iron ना बीस सेकेंड में फुल हीट हो जाता है। तो अभी देखते हैं सोल्डिंग करके इस बैटरी में। तो गाइस देख सकते हो काफ़ी अच्छे से सोल्डिंग कर रहा है। जो नॉर्मल 25 वाट का soldering iron है उससे तो लिथियम आयन बैटरी में सोल्डिंग होता ही नहीं है। गाइस इस soldering iron में 60 वाट का पावर है, तो आप किसी भी जगह पर इसका यूज़ कर सकते हो। छोटा से छोटा सोल्डिंग करना हो या बड़ा से बड़ा सोल्डिंग करना हो, हर जगह आप इसका यूज़ कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पर जो मैंने स्टैंड खरीदा था इसमें पैड दिया है, तो इसे मैं थोड़ा गीला कर लेता हूँ। क्या होता है कि गाइस soldering iron को यूज़ करने के बाद उसमें थोड़ा सा कार्बन जम जाता है बीट में, तो उसे क्लीन करना जरूरी होता है, नहीं तो बीट का जो लाइफ है ना वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। इस क्लीनिंग पैड से काफ़ी अच्छे से बीट क्लीन हुआ है, आप देख सकते हो एकदम नया की तरह हो गया है। गाइस ये दोनों गजब के soldering iron है, इनकी क्वालिटी भी एक नंबर का है और फीचर तो काफ़ी सारे दिए हैं। तो आपको कौन सा पसंद आया मुझे कमेंट कर जरूर से बताना, डिस्प्ले वाला या फिर बिना डिस्प्ले वाला। गाइस अभी दो बहुत ही शानदार गैजेट हैं, तो इन सभी को देख कर जाना और अभी मैं कूपन कोड भी आपको दूंगा। दोस्तों ये रहा मेरा सेकेंड गैजेट, ये जो है electric screwdriver है, eighteen in one electric screwdriver, आप देख सकते हो पूरा किट है इसके अंदर। तो फटाफट से इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। और गाइस इसे खोलते समय ऐसा लग रहा है कि मैं मोबाइल का अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ, इसका बॉक्स का क्वालिटी एक नंबर का है। और ये रहा गाइस electric screwdriver, काफ़ी पतला सा है और पेंसिल की तरह लग रहा है और इसमें टाइप सी पोर्ट दिया है, टाइप सी से चार्जिंग होगा। गाइस ये electric screwdriver देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है और इसकी बॉडी पूरा एल्युमिनियम का बना हुआ है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी है। और देखते हैं गाइस डब्बे के अंदर क्या है। तो डब्बे के अंदर हमें मिल जाता है काफ़ी सारे इस टाइप के डिफरेंट डिफरेंट बीट। इन सभी का यूज़ करके हम बहुत सारे अलग अलग टाइप के स्क्रू को खोल सकते हैं। साथ में गाइस एक टाइप सी केबल मिलता है जिससे हम इस स्क्रू ड्राइवर को चार्ज करेंगे और इसके साथ एक लीवर और एक मैग्नेट भी साथ आया हुआ है। अब इस electric screwdriver की टेस्टिंग करते हैं। तो फटाफट से मैं एक बिट इसके अंदर लगा देता हूँ। अब गाइस इसके अंदर कुछ बटन दिए हैं, इसके बारे में बताता हूँ। तो इस वाले बटन से स्क्रू जो है टाइट होगा, बीच वाले बटन से स्क्रू खुलेगा और लास्ट वाले बटन से एलईडी लाइट जलता है। तो गाइस यहाँ पर मैंने एक अडाप्टर लिया है, तो इसे खोल कर दिखाता हूँ मैं। तो इससे आप काफ़ी अच्छे से छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा स्क्रू खोल सकते हो। मोबाइल खोलने के लिए बेस्ट स्क्रू ड्राइवर है। तो देख सकते हो गाइस काफ़ी अच्छे से खुल जाता है क्योंकि इसका स्पीड जो है काफ़ी ज़्यादा है और टॉर्क भी काफ़ी ज़्यादा है। स्क्रू को खोलने के साथ साथ उसे बढ़िया से टाइट भी कर देता है स्क्रू ड्राइवर और इसका चार्जिंग खत्म होता है तो टाइप सी केबल साथ मिला है, उसकी मदद से हम इसे चार्ज भी कर सकते हैं। ये काफ़ी यूजफुल गैजेट है। गाइस ये रहा लास्ट गैजेट जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो फटाफट से मैं इसको खोल करके दिखाता हूँ इसके अंदर कौन सा चीज़ है। गाइस ये है हॉकी कंपनी का electric desoldering pump, ये चालीस वाट का डिसोल्डरिंग पंप है। तो गाइस इस टाइप का ये पंप है। तो इसका यूज़ क्या होता है आगे चलकर बताऊंगा। तो अभी मैं इसे हीट करने के लिए प्लग में लगा देता हूं और गाइस देखते हैं कितने देर में हीट होता है। लगभग गाइस एक मिनट के बाद ये काफ़ी अच्छे से हीट हो चुका है, आप देख सकते हो। तो अभी मैं इसका यूज़ करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पर देख सकते हो गाइस ये मेरे पास सर्किट बोर्ड है। इस सर्किट बोर्ड से मैं कुछ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट निकाल करके आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ट्रांसफार्मर। इसे soldering iron से निकालना बहुत ही मुश्किल है, एक घंटे में भी नहीं निकल पाएगा क्योंकि इसमें लेग काफ़ी सारा होता है।
तो इसे काफ़ी आसानी से मैं निकाल करके दिखाऊंगा। यहाँ पर मैं थोड़ा सा पेस्ट लगा देता हूँ ट्रांसफार्मर के लेग में। तो अब गाइस डिसोल्डिंग पंप को मैंने लोड कर लिया है, इसके पिस्टन को दबा दिया और ये हीट भी काफ़ी अच्छे से हो चुका है। तो ये ट्रांसफार्मर के पीछे में जो लेग दिया है ना, उसमें हमें डिसोल्डिंग पंप को लगा करके इस टाइप से फिर इसके बटन को दबा देना है। तो जो भी रांगा था ना वहाँ पर से हट जाएगा, ये डिसोल्डिंग पंप उसे खींच लेगा। तो इस टाइप से गाइस इसमें काफ़ी सारा लेग दिया है, पाँच लेग है। तो उन सभी में से मैं रांगा को निकाल देता हूँ। उसके बाद वो जगह बिल्कुल खाली हो जाएगा और इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट काफ़ी अच्छे से निकल जाएगा। इस गैजेट का यूज़ करके मैं किसी भी कंपोनेंट को निकाल सकता हूँ, मॉसफेट हो, ट्रांजिस्टर हो या फिर ट्रांसफार्मर वगैरह हो या फिर कैपेसिटर हो, सभी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को आसानी से मैं निकाल सकता हूँ इस गैजेट का यूज़ करके। ये काफ़ी अच्छा गैजेट है, तो इसे आपको भी लेना चाहिए। और गाइस ये देखो ट्रांसफार्मर कितने आसानी से बाहर निकल गया, मज़ा ही आ गया। तो गाइस ये गैजेट हंड्रेड परसेंट अच्छे से वर्क करता है। और यहाँ पर प्रिंट था ना वो पीछे का देख सकते हो एकदम क्लीन हो चुका है। तो यहाँ पर नया कंपोनेंट लगाते हैं ना तो एक्स्ट्रा होल वगैरह करने की जरूरत नहीं है। गाइस इस electric desoldering pump से काफ़ी आसानी से और बहुत ही कम टाइम में आप काफ़ी सारे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट को निकाल सकते हो और उसका रीयूज़ कर सकते हो। अभी मैं एक मॉसफेट निकाल कर दिखा रहा हूँ, देख सकते हो किस टाइप से वर्क करता है। जो गर्म हो जाता है ना रांगा, उसे खींच लेता है पंप बटन दबाने पर। और देख सकते हो मैंने मॉसफेट निकाला, इसी टाइप से आप निकाल सकते हो। और जो भी प्रिंट होता है ना यहाँ पर वो अच्छे से क्लीन हो जाता है, होल एकदम साफ हो जाता है। गाइस इस गैजेट को मैंने पहली बार यूज़ किया है, मुझे तो मज़ा ही आ गया और ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग गैजेट है। इसके साथ एक इस टाइप का पिन मिला है जिसके हम इसे अंदर से साफ कर सकते हैं। इसके अंदर कई बार जो है रांगा फंस जाएगा तो उसे क्लीन करने का ये काम आता है, तो इस टाइप से क्लीन कर सकते हैं। और गाइस ये डिवाइस काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, तो आपको भी खरीदना चाहिए, आपके प्रोजेक्ट में काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। गाइस इतना सारा टूल और गैजेट मैंने इस बार खरीदा है जो कि आगे चलकर प्रोजेक्ट बनाने में काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। तो गाइस आपको भी इनमें से कोई भी सामान खरीदना है तो ara market से आप भी खरीद सकते हो, काफ़ी अच्छे क्वालिटी का सामान वहाँ पर मिलता है। सोल्डिंग से रिलेटेड और रिपेयरिंग से रिलेटेड आपको सारा सामान मिल जाएगा, तो खरीद लेना। और अब मैं आपको कूपन कोड भी बता देता हूँ, hacker zero five coupon code use करते हो ना तो आपको फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और जब भी आप सामान ऑर्डर करने जाओगे तो वहाँ पर अप्लाई करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो वहाँ पर कोड को यूज़ कर लेना, hacker zero five coupon code है। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में मैं क्या बनाऊँ कमेंट करके बताओ। मैं जो है एक वेरिएबल पावर सप्लाई बनाने की सोच रहा हूँ, मैंने उसका थोड़ा तैयारी कर लिया है, तो आपको वीडियो देखना है तो जल्दी कमेंट कर दो और इस वीडियो को लाइक कर दो। चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching guys, bye.